हेलो, इस वीडियो में हम indirect function को करेंगे। तो indirect function जो होता है किसी भी काम को डायरेक्ट वे से नहीं करता है, ये किसी भी काम को indirect वे से करता है। जैसे यहाँ पे हमने किसी सेल का रेफरेंस देना है तो उस सेल का यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले हम डायरेक्ट function को करेंगे, उसके बाद यहाँ पे indirect function को करेंगे। अगर हम किसी सेल का नाम यहाँ पे बताना चाहते हैं तो हम डायरेक्ट वे से उसको यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, जहाँ पे हमें ये आउटपुट चाहिए वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा। लिखने के बाद अगर हम यहाँ पे जैसे ए टू सेल में क्या लिखा हुआ है यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक किया तो ये ए टू सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद अमित यहाँ पे आ गया। तो ये यहाँ पे हमने डायरेक्ट वे से सेल के रेफरेंस को यहाँ पे बताया। अगर हम इसकी जगह जैसे ए सेवन पे क्या लिखा हुआ है इसको देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ए टू की जगह यहाँ पे सेवन लिखेंगे। सेवन लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे दिनेश आ गया। अब हम यहाँ पे डायरेक्ट function यूज़ नहीं करेंगे, अब यहाँ पे हम indirect function को करेंगे। indirect function को करने के लिए हम यहाँ पे सेल का रेफरेंस देंगे। ए थ्री सेल नेम यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे क्लिक किया और ए थ्री ये लिखा। ये सेल रेफरेंस यहाँ पे आ गया कि ए थ्री सेल में किसका नेम लिखा हुआ है, यहाँ पे हम indirect function यूज़ करेंगे। तो indirect function यूज़ करने के लिए यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे indirect ये लिखेंगे, ये indirect नीचे आ जाएगा। यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आगे यहाँ पे पूछा गया है रेफरेंस टेक्स्ट, तो रेफरेंस टेक्स्ट जो है हम इसको देंगे। ये जो काम हम कर रहे हैं ये indirect वे से कर रहे हैं, सेल रेफरेंस हम इसको देंगे। ये देने के बाद जब हम यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो रोहित नाम यहाँ पे आ जाएगा। तो ये जो काम हुआ ये indirect वे से हुआ। ये देखो ए थ्री, तो ए थ्री क्या है, ए थ्री सेल नेम देखो ये ए कॉलम और ये थ्री रो है, तो ये सेल है ए थ्री में। तो ए थ्री में किसका नाम है, रोहित का, तो यहाँ पे रोहित आ गया। indirect वे से अगर हम यहाँ पे सेल नेम चेंज करते हैं, जैसे ये यहाँ पे ए थ्री की जगह यहाँ पे ए सिक्स करते हैं, ये ए सिक्स यहाँ पे हमने सेल यहाँ पे रेफरेंस दिया। देने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे रोहित की जगह यहाँ पे राहुल आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे राहुल आ जाएगा।
तो ये जो काम हो रहा है ये indirect function के ज़रिए हो रहा है। इसके बाद अगर हम indirect function के ज़रिए ये देखना चाहते हैं कि ये जो राकेश है इसका रो नंबर कितना है, ये जो सेल नेम है ये है बी फोर, तो यहाँ पे हम बी फोर लिखेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको मिटाया, मिटाने के बाद यहाँ पे बी फोर ये लिखा। लिखने के बाद हम क्या देखना चाहते हैं, राकेश का यहाँ पे रो नंबर देखना चाहते हैं। तो ये हमने सेल रेफरेंस दिया, तो बी फोर सेल रेफरेंस में किसका रो नंबर है, तो ये देखो जब हमने एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे फोर्टीन आ गया। तो फोर्टीन जो है ये राकेश का यहाँ पे रो नंबर है। ये देखो बी और ये फोर, बी फोर सेल में राकेश का यहाँ पे रो नंबर आ गया फोर्टीन। इसके बाद अगर हम यहाँ पे दिनेश का रो नंबर देखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इस सेल रेफरेंस को चेंज करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इसको यहाँ पे मिटाया, ये मिटाने के बाद तो ये जो दिनेश का रो नंबर है ये बी सेवन पे दिया गया है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे बी सेवन, ये बी सेवन ये यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो indirect function के ज़रिए यहाँ पे हमें आउटपुट आ गई, यहाँ पे सेवनटीन आ गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे indirect function को यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने indirect function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।